नमस्कार, स्वागत है आपका PrimeTv पर श्वेता के साथ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम Shakhsiyat, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं एक ऐसी Shakhsiyat से जिन्होंने अपने कार्य से अपने कार्य क्षेत्र में अपना परचम लहराया है। ऐसे ही आज एक शख्स हमारे साथ मौजूद हैं जो है लखनऊ मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर कुमार केशव जी। तो सीधे आज हम उनसे जानेंगे कि आज तक का उनका सफ़र कैसा रहा। तो आइए बात करते हैं कुमार केशव जी से। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
नमस्कार।
और हम चाहे आज बहुत अच्छा लग रहा है आज आपसे बात करके, तो हम चाहेंगे कि आज prime tv viewers को हमारे बताएं कि आपका आज तक का सफ़र कैसा रहा।
मैं ये बताना चाहूँगा कि बहुत सिंपल पर्सनालिटी हूँ, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। और uttar pradesh के बरेली का रहने वाला हूँ।
जी।
नाम थोड़ा सा अनयूजुअल है <laughs> बट बरेली का रहने वाला हूँ। और बरेली में मैंने क्लास 12th वहाँ पर एक इस्लामिया इंटर कॉलेज है उसका पढ़ा हुआ हूँ।
जी।
और उसके बाद मैं फिर यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की में गया था सीधे इंजीनियरिंग करने, सिविल इंजीनियरिंग। तो 77 में मैंने ज्वाइन किया था, 81 में I passed out from Roorkee University. और उसके बाद फिर रुड़की यूनिवर्सिटी के बाद फिर मैंने मास्टर्स किया जो आईआईटी कानपुर से किया। तो मेरी पूरी एजुकेशन ऐसे देखें तो पूरी uttar pradesh की ही है।
जी।
और आईआईटी कानपुर से मैंने 83 में फिर MTech in geotechnical engineering किया।
जी।
एंड फिर आईआईटी कानपुर से ही मेरा कैंपस इंटरव्यू के थ्रू मैं बॉम्बे ऑफशोर पे गया था, ओएनजीसी में, oil and natural gas commission. बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था वो।
जी।
कुछ साल उसमें 1-1.25 साल काम किया।
जी।
और then I joined 84 में मैंने इसको रेलवेज़ को ज्वाइन किया। तो मैं Indian railway service of engineers का ऑफिसर हूँ।
जी।
और मैंने 84 में ज्वाइन किया। फिर भारतीय रेल में बहुत रिमोट एरियाज़ में काम किया, मध्य प्रदेश में, वेस्ट बंगाल में, फिर झांसी में, uttar pradesh में।
जी।
फिर मैं आया दिल्ली मेट्रो में 2000 में आ गया और करीब 11 साल दिल्ली मेट्रो में काम किया, दिल्ली मेट्रो फेज़ 1-2 में। एंड then फिर थोड़े दिन बाहर गया, विदेश में काम किया मैंने ऑस्ट्रेलिया में करीब 2.75 साल। वो भी बहुत अच्छा रेलवे प्रोजेक्ट था।
जी।
एंड उसके बाद 2014 अगस्त में मैं लखनऊ मेट्रो आया।
जी।
तो ये जर्नी है जो प्रोफेशनल है। और फिर लखनऊ में आने के बाद अब मुझे 7 साल हो रहे हैं और हम लोगों ने लखनऊ मेट्रो प्रोजेक्ट किया और अब कानपुर आगरा भी कर रहे हैं।
केशव सर, आपने अभी हमें एक इन शॉर्ट में आपने अपनी पूरी हिस्ट्री ब्रीफ किया है कि किस तरीके से आपने कहाँ से शुरुआत की एंड then अब आप लखनऊ में हैं। हम आपका स्कूलिंग टाइम का वो मोमेंट जानना चाहेंगे जो आपका एक एक कोई यादगार पल जो आपका रहा हो आपके स्कूल टाइम में, आपके कॉलेज टाइम में, तो कैसा वो आपका जो स्कूलिंग सफ़र था वो कैसा था? आपका फेवरेट सब्जेक्ट आपका कौन सा था, कि कौन सा सब्जेक्ट आपको बहुत ज़्यादा अच्छा था और जिसके लिए हमेशा आपको अच्छे ग्रेड मिला करते थे?
मैं ये कहूँगा कि वेरी हार्ड वर्किंग, एक लोअर मिडिल क्लास जैसा लड़का होता है जिसको बहुत चीज़ों में ध्यान नहीं देना होता, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देना होता है, तो मैं उस टाइप का था और सिर्फ पढ़ाई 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 बस यही करते चले गए।
जी। जी। जी।
और अगर आप सब्जेक्ट्स को पूछेंगे तो मुझे सबसे अच्छे मैथ्स और फिज़िक्स लगती थी।
जी।
और I am very happy to say कि मेरे 10th 12th, मतलब 12th में भी मेरे 99 मार्क्स थे यूपी बोर्ड में इन मैथ्स।
ओके। जी।
तो मुझे मैथ्स और फिज़िक्स ये दो सब्जेक्ट बहुत अच्छे लगते थे, अभी भी बहुत अच्छे लगते हैं।
जी।
अभी भी कभी कोई कुछ पूछे तो उसको ज़रा देर में ग्रास्प करके उसको बता सकता हूँ।
जी।
ये दो चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं और वही मुझे शायद इंजीनियरिंग में भी इसीलिए गया क्योंकि मुझे इंजीनियरिंग में ये सारे साइंस सब्जेक्ट्स हैं जो मैटर करते हैं और इसलिए इस तरह से निकलता चला गया फिर सिविल इंजीनियरिंग।
जी। जी। अच्छा केशव जी, आपने अभी स्कूलिंग के बारे में बताया, अगर हम एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ की बात करेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ भी बहुत हुआ करती थी, I don't know कि मतलब शायद आपके टाइम पे वहाँ पर स्कूलिंग में रहा, तो आपकी एक एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में क्या आपका खास था?
देखिए, मुझे शुरू से एक एलोक्यूशन होता है जो मतलब डिबेट नहीं होती है, एलोक्यूशन होता है जो किसी चीज़ को पढ़ना है ना, किसी चीज़ को एक पढ़ना, जैसे अब आप ऑडियो बुक्स पढ़ते हैं, मुझे वो एलोक्यूशन बहुत अच्छा लगता है।
जी। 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 जी।
और मैं जब स्कूल में था तब भी उसमें पार्ट, तब तो डिबेट में शुरुआत हुई थी, लेकिन फर्स्ट टाइम इन जब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था रुड़की यूनिवर्सिटी में, तो मुझे पहली बार पता चला what is elocution.
जी। जी।
और वहाँ से मैंने फिर उस चीज़ को धीरे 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 डेवलप करने की कोशिश की और फिर मैं फिर एकदम से आगे आया।
जी।
तो मुझे ये एक गुड लिटरेचर, चाहे वो हिंदी हो या अंग्रेजी हो, क्योंकि इंग्लिश की लैंग्वेज भी मुझे आती है और हिंदी तो मेरी मातृभाषा है, इसलिए मुझे आती है।
जी। जी।
तो इसमें क्या अच्छा हम पढ़ सकते हैं, कुछ खोजना और फिर उसको पढ़ना
जी। जी।
पब्लिक में, मुझे वो सबसे अच्छा लगता है।
जी। जी।
तो उसमें मैंने कई अवार्ड्स भी जीते, मुझे बहुत अच्छा लगता था एलोक्यूशन। और फिर मुझे लगा अच्छा ये बहुत मज़ेदार चीज़ है, मैं लिख नहीं सकता लेकिन अच्छा बोल सकता हूँ उस चीज़ को।
जी। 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 अच्छा, आपने जैसे बोला कि आपके सब्जेक्ट्स, आपको फिज़िक्स आपका फेवरेट सब्जेक्ट था, then ये है कि आपने जो ये लाइन चुना इंजीनियरिंग का लिए, तो उसके लिए आपको आपने खुद आपका डिसीजन था? क्योंकि आज की डेट में बच्चों की अगर हम बात करते हैं तो बड़े स्मार्ट होते हैं और उस टाइम पे आते आते उनका पहले ही डिसीजन हो जाता है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अगर हम अपने पहले के टाइम की बात करें तो उस टाइम पे होता है कि गार्जियंस, उनके जो पेरेंट्स होते थे उनको गाइड करते थे।
हम्म हम्म।
तो आपको किसने गाइड किया या आपका ये खुद डिसीजन था कि आप इस फील्ड में जाना चाहते हैं?
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, आज बच्चों को बहुत अवेयरनेस है, बहुत सारी चीज़ों का पता है।
जी।
लेकिन जब हम लोग पढ़ते थे, मतलब जब मैंने 77 में 12th किया है, क्लास 12th uttar pradesh board से, उस टाइम शायद हमारी अवेयरनेस मैं कह रहा हूँ बहुत कम थी।
कम।
और मैं ऐसे कहूँगा कि मेरे मामा हैं, वो अब तो उनकी डेथ हो गई, वो रेलवे में सिविल इंजीनियर थे।
जी। जी।
तो अब वो रुड़की यूनिवर्सिटी के पास आउट थे, retired as general manager Indian Railways.
जी।
तो समहाउ वो एक इंस्पिरेशन थी दिमाग में कि मुझे सिविल इंजीनियर बनना है।
जी।
तो उसके देखते देखते मैं सिविल इंजीनियर बन गया, उन्हीं को देखते देखते मैं रेलवे में आ गया।
जी।
तो ये सब ऐसे है।
अच्छा।
और मैं आपको थोड़ा आपको मज़ा आएगा सुनने में, लेकिन जब मैं रुड़की यूनिवर्सिटी गया तो वहाँ मेरी 7th rank थी सिलेक्शन में।
जी। जी।
और उस टाइम इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, जिसको आज कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स ये सब आप लोग जानते हैं, IT industry, ये उस टाइम बहुत प्रॉमिसिंग ब्रांच हुआ करती थी।
जी। जी।
तो यूपी की जो सिलेक्शन रुड़की यूनिवर्सिटी के थे, जो टॉप रैंकर्स थे वो सब इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में थे। तो जब मैं गया तो मैं अकेला था 7th rank में जो सिविल इंजीनियरिंग की लाइन में खड़ा हुआ था।
जी।
तो फिर जो वहाँ की फैकल्टी थी उसने मुझसे पूछा कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आना चाहते हैं क्योंकि सबसे अच्छी ब्रांच है।
जी।
मैं आपको हंसी आएगी, मुझे उस टाइम पता ही नहीं था what is electronics and communication.
जी।
तो हमारी अवेयरनेस उस लेवल पे थी।
जी। जी।
मैंने कहा नहीं नहीं, मैं सिविल इंजीनियर ही रहूँगा, और इस तरह से मैं सिविल इंजीनियरिंग में कंटिन्यू करा क्योंकि मुझे वही मालूम था, उसके अलावा कुछ पता ही नहीं था।
मालूम था। जी, जी, जी। तो अच्छा, आपका जैसे ये है कि आप जैसे अभी आप अपनी बात कर रहे हैं, अगर हम आपके पेरेंट्स की बात करते हैं तो आपके पेरेंट्स का क्या रोल रहा, उनकी तरफ से क्या अप्रोचेस रहे?
तो ऐसे है।
क्योंकि उस टाइम में जैसे हम वही बात कर रहे हैं कि पहले टाइम पे हर स्टेप पे पेरेंट्स का एक वो रहता था, आज भी है, बट आज फिर भी बच्चे थोड़े से इंडिपेंडेंट हो चुके हैं और उन्हें काफ़ी कुछ पहले से मालूम रहता है, क्योंकि इतने तरीके के जो सोशल मीडियाज़ आ चुके हैं और इतना इंटरनेट फैसिलिटीज़ जो आ चुकी हैं, उस वजह से बच्चे काफ़ी गाइडेड रहते हैं पहले से, उन्हें बहुत ही कम पड़ता है।
हाँ, वेरी राइट।
लेकिन पहले टाइम पे पेरेंट्स को बहुत था कि बच्चों को ज़रूरत होता था कि टाइम टाइम पे वो बताएं। तो आपके पेरेंट्स का क्या चीज़ रहा, क्या रोल रहा, किस तरीके से उन्होंने आपको मोटिवेट किया और किस तरीके से उन्होंने आपको सपोर्ट किया?
मैं ये कहना चाहूँगा कि आप बहुत सही कह रहे हैं, आज की डेट में पेरेंट्स भी ज़्यादा अवेयर हैं, है ना।
जी।
मेरे पेरेंट्स भी अवेयर थे बट इतने ज़्यादा नहीं जितने आज के लोग हैं।
जी।
और उस टाइम भी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा उन्होंने मुझे सपोर्ट पूरा किया।
जी।
तो उनको भी शायद सिविल इंजीनियर सिर्फ इसलिए मालूम था कि मेरे अंकल सिविल इंजीनियर थे रेलवे में, और ये उनको मालूम था engineer is a good position, अच्छा फील्ड है जिसमें आदमी काम कर सकता है।
जी। जी।
तो उन्होंने हमको फिर जब मैं इंजीनियरिंग में सिलेक्शन हो गया, 12th किया, सीधे इंजीनियरिंग में सिलेक्शन हो गया, तो मेरे फादर ने मुझसे पूछा था बेटा तुम्हारा क्या करने का मन है?
जी। जी।
तो जैसे मैंने आपको बताया, आपको सिर्फ फैंसी थी एक सिविल इंजीनियर, एक नाम पता था, तो मैंने कहा नहीं मुझे इंजीनियर ही बनना है।
जी।
और मैं अब ये कहना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे पूर्णतया सपोर्ट किया उस चीज़ की, एक बार दोबारा नहीं पूछा कि तुम कैसे पढ़ोगे।
जी।
तो आज भी इंजीनियरिंग की एजुकेशन काफ़ी कॉस्टली है और उस टाइम तो भी कॉस्टली थी क्योंकि उस टाइम के अर्निंग लेवल्स ही वही थे।
जी। जी।
फिर भी मैंने उस इंजीनियरिंग को उन्होंने मुझे पढ़ाया तो पूर्णतया सपोर्ट किया और जो मेरा डिसीजन था वो है
जी। जी। अच्छा, आप जैसे आपने अभी बोला आप एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलॉन्ग करते थे, तो उस टाइम पीरियड में भी, क्योंकि देखिए महंगाई तो हर बार रहती ही है, हर बार रहती ही है।
बढ़ती ही रहती है,
आज के हिसाब से जो महंगाई है वो आज के पैकेज के हिसाब से है। पहले के टाइम पे तो पहले के हिसाब से वो पहले के हिसाब से थी।
पहले के हिसाब से वेरी वेरी राइट।
तो उस टाइम जैसे आप लोअर मिडिल क्लास में थे, लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो उस टाइम पीरियड में भी क्या कोई एक ऐसा कोई हर्डल रहा, कोई स्ट्रगलिंग पॉइंट आपका रहा कि आपको स्ट्रगल करना पड़ा, घर के रिगार्डिंग कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी रही कि वो ऐसा कुछ रहा क्या सर?
घर की तरफ से तो मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रही क्योंकि मैं अपने भाई बहनों में छोटा था।
जी।
और लेकिन ये मैं ज़रूर बताऊंगा कि मैं क्लास 10th के बाद उस टाइम नेशनल स्कॉलरशिप मिला करती थी बच्चों को, अभी भी शायद मिलती होगी।
जी। जी।
तो मुझे 9th के बाद से, मतलब 10th के बाद से वो स्कॉलरशिप मिलती थी क्लास 8th के बाद।
जी।
और मैं लगातार वो स्कॉलरशिप 12th तक भी मिली। फिर वो मुझे मेरे ख्याल में अभी भी होगी गवर्नमेंट की, वो बहुत अच्छी स्कीम थी।
जी। जी।
और फिर जब हम रुड़की यूनिवर्सिटी गए तो हमें पूरे 4 साल वो इंजीनियरिंग में भी वो नेशनल स्कॉलरशिप मिली।
जी।
तो मैं रफली ऐसा करता था कि 2 सेमेस्टर की फ़ी मैं अपने नेशनल स्कॉलरशिप से देता था और 2 फीस मेरे फादर देते।
जी। ज़्यादा देते थे। तो मतलब ये आपका टाइम पीरियड ऐसा रहा।
इस तरह से पूरा निकाला है।
जी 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 जी।
और जो मेरे ख्याल में ज़रूर होगी वो इसकी।
जी। ये तो अच्छा चीज़ है। बाकी आपका फर्स्ट जॉब आपने इंडियन रेलवे में एज ए IRS ज्वाइन किया वहाँ पर, तो उसका क्या एक्सपीरियंस रहा आपका?
हाँ
क्योंकि वो फर्स्ट जॉब आपका था और वो जब आपने पहला जॉब जब कोई पर्सन ज्वाइन करता है तो उसमें एक अलग सा एक नहीं, एक अलग सा एक इम्पैक्ट पड़ता है और एक अलग सा एक फीलिंग्स रहती हैं। तो उस टाइम पे आपका क्या था कि जब आपने पहले बार ज्वाइन किया, then आपका एंड आपके फैमिली मेम्बर्स का क्या रिएक्शन था?
देखिए, ऐसा नहीं मैंने और कोई और नौकरी की है नहीं की है इसलिए मुझे नहीं पता है, बट सब कैडर्स के बारे में भी मैं जानता हूँ।
जी।
बट इंडियन रेलवे शायद इंजीनियर्स की फाइनेस्ट सर्विस है Even today.
जी। जी।
और उसमें भी जो हमारा Indian Railway Service of Engineers cadre था वो बहुत प्राइम पे था।
जी।
जब हम लोगों ने ज्वाइन किया था तब भी था, अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
तो I was very happy कि मेरा को Indian Railway Service of Engineers में मेरा सिलेक्शन हुआ है।
जी।
और फिर मैं अपना जॉब जब करता था तो मेरा शुरू में रेलवे मेंटेनेंस में था, तो वेरी टफ जॉब, क्योंकि ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस में आपका day in and day out trains चलती हैं और आप उस सेक्शन को मेंटेन करते हैं, that is called open line maintenance.
जी। ji.
तो पूरी ज़िंदगी रादर मैंने ओपन लाइन में बिताई।
जी।
तो वेरी रिमोट एरिया रायगढ़ मध्य प्रदेश में था वो मेरा पहला, अब तो वो छत्तीसगढ़ कहलाता है रायगढ़, बट उस टाइम मध्य प्रदेश था।
जी।
और रायगढ़ वाज पहला असिस्टेंट इंजीनियर रायगढ़ था मेरा फर्स्ट पोस्टिंग जो हुआ था।
जी। जी।
तो वहाँ से फिर सीखते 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 फिर चलता चला गया। फिर मैं हावड़ा खड़गपुर सबर्बन सेक्शन है जो मैंने करीब 3 साल मेंटेन किया।
जी।
तो फिर झांसी, फिर कुछ टाइम RDSO, मतलब एक रेलवे ने एक बहुत अच्छा एक्सपोजर दिया।
जी।
और मैं सोचता हूँ अभी भी कि railway engineers are probably the finest engineers,
जी।
और मैं उसका एक पार्ट हूँ, इसलिए मुझे उसका भी बहुत एक प्राइड है कि मैं उस सर्विस को बिलोंग करता हूँ।
जी।
और जो कुछ भी सीखा है वो सब रेलवे से सीखा है।
जी। सर, आपका ग्रोइंग वहीं से स्टार्ट हुआ, मतलब ग्रोइंग एक पीरियड जो भी है आपका, उस फर्स्ट जॉब से ही आपने एक जो एक उड़ान कह सकते हैं, उड़ान भरनी आपने जो भी शुरू की, तो वहीं से ही आपका स्टार्ट हुआ कि एक प्लेटफॉर्म आपका कौन सा प्लेटफॉर्म मतलब ऐसे मिला कि आपको एकदम से हाइप मिला हो समथिंग?
देखिए, मैंने रेलवे से पहले ONGC में भी नौकरी की थी, oil and natural gas commission में, जो मैंने आपको बताया था बॉम्बे ऑफशोर पे पोस्टर, बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट, बहुत सुंदर ऑर्गेनाइजेशन।
जी।
और वो लेकिन उसमें एक साल ही काम किया, फिर रेलवे आ गया। तो मुझे लगता है उड़ान वहीं से थी रेलवे से।
जी।
एक तो जिस चीज़ को आप सारी ज़िंदगी सोचते हैं, मतलब ठीक है इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन नहीं आता, बट सिविल इंजीनियरिंग का तो मन था, वो मिले।
जी। जी।
फिर रेलवे इंजीनियरिंग मिली तो वो मिला।
जी।
अब तो सिर्फ आपको अपना एफर्ट करना था।
जी। जी।
तो वहीं से वो शुरू हो गई, वो एक ज़िद और मेहनत जो असिस्टेंट इंजीनियर से स्टार्ट हुई, जो फिर चलती ही चली गई।
जी।
और मुझे सबसे बढ़िया चीज़ उसकी ये भी लगी कि वो उड़ान ऊपर ही होती चली गई, क्योंकि लगातार कुछ सीखते रहे। मतलब अब मैं when I look back तो कुछ मैंने असिस्टेंट इंजीनियर में भी सीखा, कुछ सीनियर डिविजनल इंजीनियर में भी सीखा, कुछ सबर्बन में भी सीखा, फिर दिल्ली मेट्रो में भी सीखा, फिर यहाँ भी सीखा।
जी।
मतलब पूरी रेलवे इंजीनियरिंग ही है।
जी।
तो मुझे लगता है या तो कुछ और आता नहीं है <laughs> इसलिए वो अच्छी लगती है, लेकिन वास्तव में है भी बहुत अच्छी।
सर, जब आप एक सक्सेस करने लगते हैं, जब आप आगे एकदम से बढ़ने लगते हैं, तो बहुत सारे राइवल्स हमारे खड़े हो जाते हैं। उस टाइम पे कोई ना कोई, चाहे लड़का हो या लड़की हो, लेग पुलिंग करने के लिए बहुत लोग हो जाते हैं। क्या आपने भी ऐसा कोई फेस, क्या ऐसा कोई दौर फेस किया है कि जिस टाइम पे आपको लोगों ने डिमोटिवेट किया हो या लेग पुलिंग की हो, या ऐसा भी कोई फेस आपके उसमें आया है?
देखिए, वो पार्ट ऑफ लाइफ है, लोग आपके साथ काम करते हैं, हम सब ह्यूमन बीइंग्स हैं, आप हैं, कोलीग्स हैं, तो ये सब तो छुटपुट होता रहता है। बट मेरा अपना सोच शायद ये है कि मैं कभी भी उन चीज़ों में फंसा ही नहीं,
जी।
क्योंकि जो मुझे जो एक एम रहता है कि हमारे पास टाइम बहुत थोड़ा है काम करने का, हम अगर उसमें करेंगे तो हम निकाल ले जाएंगे, और जो भी लोग साइड से कुछ भी करते रहें
जी। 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 जी।
वो धीरे से पिछड़ जाएंगे।
जी।
मतलब आप अगर उस पर ध्यान देंगे तो आपका टाइम ख़राब हो जाएगा, और अगर आप अपने आप पे फोकस करें, अपने काम पे फोकस करें, तो आप उसको आगे निकाल लीजिए।
जी। जी।
बस वही एक अप्रोच है जो मैं आज तक फॉलो करता हूँ। मतलब मैं बहुत चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट नहीं होता हूँ।
जी। मतलब आप ही मतलब आपका कंसंट्रेशन लेवल भी एक अच्छा है, मतलब ये है कि कंसंट्रेट रहते हैं, कुछ भी ऐसा कुछ है तो आप अपने काम पे ही फोकस रहते हैं, तो इससे आपको प्रॉब्लम नहीं होता है।
हाँ,
जी। अच्छा, आपने फिर उसके बाद में इंडियन रेलवेज़ के बाद में आपने दिल्ली मेट्रो में आगे आपने काफ़ी टाइम पीरियड में काम किया है, काफ़ी लंबा समय आपने वहाँ पे काम।
11 साल मैंने काम किया जी।
जी। तो सर वहाँ का क्या एक्सपीरियंस रहा? क्योंकि दिल्ली मेट्रो, क्योंकि Indian railway and Delhi metro, metro एक अलग प्लेटफॉर्म है, तो उस पर स्विच किया, then वहाँ पे क्या चीज़ नया रहा और वहाँ पे किस तरीके से आपका क्या रोल रहा, किस तरीके से आपने मैनेज किया?
मैं ये कहना चाहूँगा कि जो भारतीय रेल से मैंने जितना भी सीखा वो बड़ा ट्रेडिशनल रेलवे था,
जी। जी।
एक traditional way of government working है ना, सरकारी प्रतिष्ठान में जैसे काम होता है वैसे।
जी। जी।
Delhi metro was the first
जी।
जहां पर वो चीज़ें एक कदम और आगे हैं, या राहुल को रादर कहूँ तो 10 कदम आगे थी, एक कदम भी नहीं कहना चाहिए।
जी। जी।
Doctor Sreedharan was the boss, उनका स्टार्ट प्रोजेक्ट था, हम लोग उसमें उनकी शुरुआत वाली टीम में थे जिन्होंने काम किया उनके साथ।
जी।
और पहली बार मैंने ये समझा कि अच्छा काम थोड़ा सरकार में थोड़ा डिफरेंट भी हो सकता है।
जी।
मतलब आपको सारे टाइम डरना नहीं है कि मैं कर क्या रहा हूँ,
जी।
आपको सारे टाइम अपने ऊपर विश्वास रखना है कि मैं सही कर रहा हूँ,
जी।
है ना। और जो ऊपर वाले हैं या हमारे बॉस थे डॉक्टर श्रीधरन, उनकी मैं ये बोलना चाहूँगा, उनका मतलब इतना विश्वास करते थे अपने लोगों पे कि हम अगर चाहें भी तो हम गलत नहीं कर पाए।
जी। जी।
और जब आपसे कोई बहुत विश्वास करता है तो आप गलत कैसे कर देंगे?
जी। या राइट।
ये सब मैंने वहां सीखा।
जी।
तो मतलब एक पूर्णतया एक सिस्टम जिसमें हम लोगों पे विश्वास करें, अविश्वास का कोई रोल ही नहीं है।
जी। जी।
Down to up everybody जिस पे उनका बेइंतहा विश्वास था, जिस पे वो करते थे लोगों पे। ये ज़रूर था उनकी टीम सब सिलेक्टेड थी, वो एक एक आदमी को उन्होंने सिलेक्ट किया था, मुझे भी उन्होंने सिलेक्ट किया था, लेकिन जो जिसको सिलेक्ट कर लिया वो मेरा है और वो लोग बहुत अच्छे से काम करते थे, ये मैंने वहाँ सीखा। प्लस दूसरी चीज़ कि जो आप कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी अच्छी है, ख़राब वो भी नहीं है, लेकिन कुछ नया सोचिए। मतलब जैसे आपने कहा लोग, बच्चे आज की डेट में ज़्यादा एजुकेटेड हैं, ऐसे टेक्नोलॉजी भी तो हर साल अपग्रेड हो रही है, अपग्रेड हो रही है, अपग्रेड हो रही है। तो अगर आप पुरानी चीज़ों में फंसे रहेंगे तो आप उसका सोल्यूशन नहीं ढूंढ सकते उन प्रॉब्लम्स का जो आपको अभी करनी है। तो वो एक चीज़ हम लोगों ने वहाँ सीखी, कैसे नई टेक्नोलॉजी को समझना है, कैसे करना है और कैसे हम उसको अपने सिस्टम में लेते हैं। तो ये हम लोगों ने सारा दिल्ली मेट्रो में सीखा। तो वो एक बिल्कुल नया प्लेटफॉर्म था जिसने हमको बहुत कुछ दिया और जितना रेलवे ने दिया उसका बहुत ज़्यादा मुझे वो दिल्ली मेट्रो के 11 सालों ने दिया। और बस फिर तो आपके अंदर जब वो एक विश्वास आ जाता है, आप नई चीज़ों को अप्रोच करना शुरू करते हैं, एक नए तरीके से अप्रोच करना शुरू करते हैं, लोगों पे विश्वास करना शुरू करते हैं कि जो भी आपके साथ काम करे सब अच्छे हैं। पहले तो प्रीमाइस यही है, और अगर आप यहाँ से करना शुरू करते हैं तो सब ठीक हो जाता है। तो ये मैंने वहाँ से सीखा। वो फिर लखनऊ मेट्रो आते आते और इम्प्रूव हो गया। तो मेरी टीम है जिस पे मैं अभी पूर्णतया विश्वास करता हूँ, जो मैंने उनसे सीखा है वो मैं फॉलो करता हूँ।
आफ्टर that आपने जब दिल्ली मेट्रो किया, दिल्ली मेट्रो के बाद में आपने स्विच किया ऑस्ट्रेलिया के लिए, तो आपने अचानक से ऑस्ट्रेलिया का फैसला लिया वहाँ जाने के लिए, तो क्यों आपने किया ये?
कुछ रीज़न थे जो एक तो डॉक्टर श्रीधरन चले गए, तो उनके जाने का भी अब किसी की आदत पड़ जाती है। आप अपने फादर के साथ काम कर सकते हैं, हर एक के साथ नहीं काम कर सकते, it is like this. तो एक तो उनके जाने का भी थोड़ा था, वो गए दिसंबर में और उसके 3 महीने बाद मैंने छोड़ दिया, तो कि मैं डायरेक्टर था दिल्ली मेट्रो में। तो ऐसा नहीं है उनके बदल उनके जाने से छोड़ दिया, बट आपको आदत सी पड़ जाती है किसी सिस्टम में काम करने की। तो वो एक चीज़ थी। प्लस मेरे पास बहुत अच्छा एक ऑफ़र आया जो ऑस्ट्रेलिया से आया। वो एक हैंकॉक कोल प्रोस्पेक्टिंग कंपनी है और वो कोल की कंपनी है, और उसमें उन्होंने मुझे प्रोजेक्ट डायरेक्टर ले लिया था अपने प्रोजेक्ट के लिए। कैसे कांटेक्ट में आया मुझे नहीं मालूम, लेकिन उन्होंने फिर इंटरव्यू किया, फिर सीरीज़ ऑफ इंटरव्यू, फाइनली उन्होंने सेलेक्ट किया। और उसमें भी मुझे दो इश्यूज़ अच्छे लगते थे, क्योंकि वो एक हैवी हॉल, मतलब बहुत लॉन्ग 4 किलोमीटर लंबी ट्रेन का फ्रेट कॉरिडोर, कोल का ट्रांसपोर्ट था, पैसेंजर नहीं था वो। और वो प्रोजेक्ट था एक डिफरेंट पार्ट ऑफ वर्ल्ड में था, ऑस्ट्रेलिया में, बिल्कुल इंटरनेशनल वे ऑफ वर्किंग थी। तो मुझे लगा कि यहाँ भी मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, एकदम नया चैलेंज है।
इसलिए मैं वहाँ चला गया।
जी।
और plus money was very good, तो पैसे ही बहुत अच्छे थे, वो भी एक अट्रैक्शन था।
जी।
और फिर मेरे वो 2.75 साल बहुत अच्छे से गुजरे वहाँ, और मैंने एक पूरा एक एक्सपोजर लिया जो इंटरनेशनल वे ऑफ वर्किंग है। और लेकिन ये मैंने शुरू से सोचा था कि मैं आऊँगा अपने वापस, मैं कहीं जाके सेटल नहीं होना मुझे, और मुझे आके फिर वो सारी प्रैक्टिस यहाँ लानी है।
जी।
तो जब मैं लखनऊ मेट्रो आया तो फिर वो सारा इंटरनेशनल एक्सपोजर भी अब मेरी बैकग्राउंड में था।
जी।
इस तरह से वो सारी चीज़ें मैंने बनानी शुरू की जो लखनऊ मेट्रो को एक नए तरीके से बनाया।
जी। जी। तो आप यहाँ पे फिर वहाँ से आपने स्विच करके आप लखनऊ मेट्रो के लिए आए हैं, तो फिर यहाँ पे आपने मतलब कैसे, क्योंकि एक लखनऊ मेट्रो का एक प्रोजेक्ट आपके सामने रखा गया तो उसको टाइम पीरियड में पूरा आपने अपने टाइम पीरियड में ही पूरा किया है। उस टाइम पीरियड को पूरा करने के लिए आपने क्या चीज़, कैसे आपने चीज़ सेटअप किया, किस तरीके से आपने पूरा अपना प्रोग्रामिंग किया कि हम एक टाइम पीरियड में इस Lucknow metro it's a big project, तो ये है कि उसको बनाना आसान नहीं है, तो उसके लिए आपने कैसे प्रोग्रामिंग किया था?
देखिए, हमने जो लखनऊ मेट्रो का पूरा बिल्कुल मॉडर्न जो सॉफ्टवेयर्स हैं प्रामावेरा पे हमने अपनी शेड्यूलिंग की, एक एक एक्टिविटी को बनाया, माइलस्टोन्स, डेट्स मैंने लगातार फिक्स, पहले एक इनिशियल बेस लाइन शेड्यूल बनाया कि हम इसे कैसे करेंगे और फिर उसकी स्ट्रेटजीज़ बनाई, कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स, कौन सी टेक्नोलॉजीज़ को हम कैसे लाएंगे, किसको किसके साथ कंबाइन किया जा सकता है ताकि वो ईजिली और जल्दी हो जाए।
जी। जी।
और इस तरह से एक स्ट्रेटजी बनाई और लखनऊ मेट्रो को स्टार्ट किया। लेकिन एज you rightly said कि ये मैंने इंटरनेशनली भी सीखा है कि सिस्टम आप जैसा सोचते हैं वैसा होता नहीं है, है ना।
जी।
सिस्टम लगातार फ्लूइड है, क्योंकि हम लोग आदमी हैं, एक्टिविटीज़ हैं, सामान है, काम है, इंजीनियरिंग है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। तो उन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते जाएं, रुकने ना दें।
जी। जी।
एक तो ज़िद की रुकना नहीं है, मतलब एक चीज़ तो यह है कि रुकना नहीं है। जो मेरी टीम रुकती है तो मैं काफ़ी अनॉयड हो जाता हूँ कि रुकना नहीं है, वो तुरंत करना है। और दूसरी चीज़ ये है कि लगातार अपने आप को ओपन रखें कि जो एक्टिविटीज़ आपने सीरीज़ में प्लान की, मतलब ये काम खत्म होगा फिर मैं ये शुरू करूँगा। अब अगर ये डिले हो गया तो हम ये नहीं करें कि अब आगे वाला उसके आगे चलेगा, तो फिर तो लेट ही होता चला जाएगा।
जी। जी।
टोटल स्ट्रेटजी जो मैंने प्लान की, जिस तरह से मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, लखनऊ मेट्रो को गाइड भी किया कि हम जहां हम स्लिप हो रहे हैं, हम कौन सी एक्टिविटी है जिसको पैरेलली कर सकते हैं, मतलब कौन सी एक्टिविटी जिसको किसका के साथ साथ कर सकते हैं ताकि हमारी एंड डेट फिर वहीं पहुंचे। इस तरह से पूरा काम करते चले गए लखनऊ। तो it was very fluid stage. आप अभी भी देखेंगे मैं लगातार मेरी डिज़ाइन मीटिंग्स हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स की मीटिंग्स हैं, और मैं सिर्फ अपने स्टाफ के साथ नहीं, मैं अपने कॉन्ट्रैक्टर इंजीनियर्स के साथ भी उतना ही ओपन हूँ, डिज़ाइनर्स के साथ उतना ही ओपन हूँ। तो किसी को भी कोई प्रॉब्लम है वो मैसेज कर सकता है, वो यहाँ आके मिल सकता है, दरवाज़ा अब बंद है नहीं तो हरदम खुला रहता है। और कोई टाइम मांगे और करने, मैं सब काम छोड़ के पहले उसका काम करना है।
जी।
क्योंकि सर आपने जैसे दिल्ली मेट्रो बोला, आपने श्रीधरन जी के साथ में काम किया, क्योंकि वो आपने उनके साथ में क्या किया, यहाँ पे इंडिविजुअली मतलब आप होल सोल इंचार्ज हैं और आपको एक टाइम पीरियड में आपको चीज़ रेडी करना है, काफ़ी चैलेंजेस रहे हैं कि किस तरीके से करना है। अभी तो स्टार्टिंग में क्योंकि 2016 ये फर्स्ट रन स्टार्ट हुआ तो सिर्फ चारबाग तक के लिए ही था, then after that फिर जब मुंशी पुलिया, क्योंकि अंडरग्राउंड भी फिर हो गया तो वो भी एक चैलेंज था, तो उसको किस तरीके से मैनेज किया कि कैसे हम आगे टनल वगैरह जो भी बनानी है तो, और टाइम पीरियड भी आपने कुछ टाइम्स भी बनाए होंगे कि कितने टाइम स्लॉट तक।
हाँ, पूरा उसमें अंडरग्राउंड भी था। हाँ, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए, जो श्रीधरन साहब से हम लोगों ने सीखा, एक तो आपने बिल्कुल सही कहा, जब हम दिल्ली मेट्रो में काम करते थे तो ऑलवेज you know कि there is somebody else top, है ना, वो सब देख रहा है, हम अपना काम कर रहे हैं।
या राइट सर। हाँ जी जी जी
यहाँ आके <laughs> एकदम से डिफरेंट हो गया, अब आपको वहाँ बैठा दिया गया जहाँ आपको करना है और नीचे वाले आपको देखना शुरू करेंगे, तो ये बहुत डिफिकल्ट था, बिल्कुल सही बात है।
हाँ जी जी या राइट जी जी
लेकिन जैसे मैंने आपको कहा, दिल्ली मेट्रो, ऑस्ट्रेलिया, ये सारा जो एक्सपोजर था ना, वो धीरे धीरे अपने दिमाग में बना लिया कि हमें ऐसे करना है।
जी
फिर जैसे अंडरग्राउंड शुरू होना है, अंडरग्राउंड कैसे कर सकते हैं, कितनी जल्दी कर सकते हैं, कौन सी एक्टिविटी कैसे कर सकते हैं। प्लस हम लखनऊ में कर रहे थे, जहां दिल्ली का जो हमने प्रोजेक्ट किया था, दिल्ली में बहुत वाइड रोड्स हैं, खूब सारी रोड्स हैं, तो इस ट्रैफिक इधर से जा सकता है, उधर से जा सकता है, सर्विस रोड्स हैं।
जी
But a place like Hazratganj या हुसैनगंज, यहाँ तो फुटपाथ है बस, सर्विस रोड तो है ही नहीं।
जी
ऑल्टरनेट रोड्स शहर में ओल्ड सिटीज़ हैं, इतने नहीं हैं।
जी
तो हम लोग को उसी में करना था, तो हम लोग आधा आधा करके स्टेशन लगातार करते, कभी इधर से चलाते थे, कभी उधर से चलाते थे, सारे शॉप ओनर्स हमारे साथ थे।
जी
तो it was a big challenge. अब मैं एकदम से बता नहीं पाऊंगा कि कैसे किया, लेकिन जो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि टोटल जो दिमाग में एक एम होता है ना, वो आपको रास्ता दिखाता है।
जी जी जी
हम इस चीज़ में पूर्णतया कमिटेड थे कि हमें करना है और टाइम से करना है और सबसे अच्छा बनाना है।
जी जी जी
तो इसे आपने देखा होगा कि हमारे स्टेशन भी बहुत सुंदर बने, हमने सब चीज़ इवॉल्व कर ली।
जी
सिर्फ वो एक बैक ऑफ माइंड में एक ये चीज़ थी कि हमें सबसे अच्छा करना है,
जी। अच्छा जी जी।
उसी ने सारे रास्ते दिखाए।
अच्छा, आप जैसे हम कुछ भी काम करते हैं, ऐसा तो है नहीं कि हम हमेशा एकदम स्मूथ वे तो आपको मिला नहीं होगा। उस दौरान भी जो आपने ये लखनऊ मेट्रो स्टार्ट किया होगा तो उसमें क्या चीज़ बीच में आपके प्रॉब्लम रही और क्या हर्डल्स रहे जो आपने फेस किए उस टाइम पे?
बहुत सारे हर्डल्स आए, जैसे मैं आपको बताऊंगा, अगर लखनऊ मेट्रो का देखूं, सिंगार नगर एक स्टेशन जो इतनी कंजस्टेड एरिया में बना हुआ है, और वो स्टेशन भी हमने सिर्फ सेंट्रल पियर पे ऊपर ऊपर बनाया है, वहाँ नीचे रेस्टोरेंट थे, किसी की दुकान का रास्ता बंद करते थे, फिर शुरू करते थे, फिर रास्ता बंद करते थे, फिर शुरू करते, ऐसे ही किया।
जी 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 जी
चार बाग, जहाँ लोग सोच ही नहीं सकते थे कि यहाँ पे सड़क के ऊपर स्टेशन बनेगा कैसे, क्योंकि आप अभी आप जाएँ तो आपको गाड़ी से चलने की दिक्कत होती है, लेकिन हमने चार बाग पे भी स्टेशन बनाया।
जी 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 जी
हुसैनगंज, जहाँ हमारा स्टेशन बना हुआ है CMS के सामने, बहुत नैरो एरिया है।
जी जी।
उसमें भी हम लोगों ने बनाया। Hazratganj was another ticklish issue plus. लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा इन सारी चीज़ों में जो एक लोगों को अपनी साइड में कॉन्फिडेंस में लेना, ये बेहद ज़रूरी है। हमने लगातार अपने जो स्टेक होल्डर, जिनको मैं कहता हूँ, जिनके साथ मैं काम कर रहा हूँ, लोग हैं, उन सबके साथ अपने आप को लगातार जोड़ के रखा। मैंने ट्रैफिक मार्शल्स अपने लगाए, मैंने पुलिस से असिस्टेंस ज़रूर ली, लेकिन सारे लोग मेरे थे। तो वही सड़क को, ट्रैफिक को मैनेज करेंगे, वही लोग लोगों को क्रॉस कराएंगे सड़कें। तो ये सब इनिशिएटिव्स दिए, क्योंकि ये एक शहर है, लोगों ने कभी भी इतना बड़ा काम शहर के बीच में होता हुआ देखा नहीं था मेट्रो। तो लोगों को हमें अपने साथ लेके चलना है, उनको लेके चला, फिर लोगों का कॉन्फिडेंस जनरेट किया। मैं आपको बताऊं कि कई जगह हम लोगों की बाउंड्री वॉल्स तोड़ी। प्राइवेट प्रॉपर्टी ओनर कोई सोच नहीं सकता, कोई कैसे किसी को बाउंड्री वॉल तोड़ने देगा, वो भी एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन को। लेकिन उन्होंने हमें सपोर्ट किया, हमने तोड़ी, फिर हमने दोबारा बनाई। बहुत सारे हटमेंट्स थे, गरीब लोग थे, उनको हम लोगों ने रेंट पे शिफ्ट किया, फिर उनके मकान दोबारा बिल्ड कर दिए, स्ट्रेंथन किया, अपना काम किया और फिर शुरू हो गए। तो जैसा आपने बिल्कुल सही कहा कि इसमें कोई भी एक दिन भी सीधा नहीं था ये लगातार इसके अंदर, क्योंकि आप शहर के बीच में काम करें, लोगों के बीच में काम करें, और जिसमें लोग इन्वॉल्व हैं।
जी।
I always feel engineering तो मेरी है, लेकिन जो अफेक्टेड लोग हैं वो तो पब्लिक है, वो तो आम लोग हैं।
जी। अच्छा, आपने और ये जो जैसे जो डिज़ाइन किया है, जो डेकोरेशंस है, उसका एक व्यू, एक आपका कॉन्सेप्ट, वो भी आपने खुद से डेवलप किया या उसके लिए आपको किसी ने एक राय और एक किसी ने सजेशन दिया कि मतलब जो भी जो सिनेरियो है एक लखनऊ मेट्रो का एक बहुत अच्छा है कि कोई भी अगर एंटर करता है तो जो भी है तो उसका डेकोरेशन और जो भी मेंटेनेंस वगैरह जो भी है, तो उसके लिए आपको किसी ने कोई सजेस्ट किया या ये वो भी आपका ही प्लानिंग था? मतलब वो भी
उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने पहले ये डिसाइड किया कि हमें बहुत सुंदर आर्ट वर्क करना है क्योंकि Lucknow as a city is for culture, art, music, मतलब ये चीज़ें हैं।
जी,
और मैं स्टेशन तो मॉडर्न है, ट्रेन मॉडर्न है, it is a modern urban transport, तो ऐसे तो कुछ आर्कियोलॉजिकली सुंदर तो नहीं बना सकता। तो हमने कहा कि हम इसमें आर्ट वर्क बहुत सुंदर ले आए ताकि लोगों को ये लगे कि अच्छा ये शहर मेरा है
जी।
और इसलिए हम लोगों ने फिर आर्ट वर्क को जब इवॉल्व करना शुरू किया तो नेचुरली I am civil engineer, मुझे आर्ट तो नहीं आती, तो मैंने फिर यहाँ लोगों से बात करनी शुरू की।
जी।
तो फिर मैं आपको बताऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग है ये, हमने एमिटी यूनिवर्सिटी को बात की, all of a sudden they came in contact with us.
जी।
तो उनका एक आर्ट्स कॉलेज है, बच्चे हैं, तो हमने कहा हम बच्चों के ग्रुप्स आप हमको आर्ट बनवा दीजिए कुछ।
जी।
तो फिर मैंने क्या किया, उसमें कंपटीशन क्रिएट किया और स्टूडेंट्स ने ग्रुप्स बनाए और करीब 30-32 ग्रुप बने। उन्होंने वो डिज़ाइंस डेवलप की और फिर अपने एमिटी यूनिवर्सिटी में उसको डिस्प्ले किया। मैं खुद भी गया और उसमें से हम लोगों ने फिर वो डिज़ाइन सिलेक्ट की। तो जितने ग्रुप्स थे उन सबको भी हमने कैश अवार्ड दिया और जो विनर्स थे उनको अलग से कैश अवार्ड दिया। इस तरह से वो कंसेप्ट हमारे पास आ गया। और हमने सोचा ये था कि हम स्टूडेंट से कहेंगे कि वो ये आर्ट वर्क कर दें, लेकिन नेचुरली वो स्टूडेंट्स हैं, वो उनको ये तो नहीं आता था कि सड़क के ऊपर हम करेंगे कैसे। तो फिर हम लोगों ने एक एजेंसी को ढूंढना शुरू किया, कानपुर से ढूंढा, एक को सूरत से ढूंढा, जिनको I made sure कि जो ड्राइंग है बस वही ऊपर आएगी। इस तरह से वो ड्राइंग्स ऊपर आई हैं। तो ये सब स्टूडेंट्स का क्रिएटेड है और एफर्ट हमारा है कि हमने उनको उसी कलर्स में उसी तरह से बनाया। अभी भी आप स्टेशन पे जाएंगे तो हर स्टेशन पे वो एक पिक्चर लगी हुई है जो आर्ट वर्क बाहर है और उस पर उन स्टूडेंट्स का नाम भी लिखा हुआ है, ये जिसको देख के हमने बनाया है, ताकि वो स्टूडेंट्स का नाम हरदम है, उन्होंने डिज़ाइन किया है स्टेशन। तो it was everybody support only.
जी, आपको कुछ अवार्ड्स भी मिले हैं, आपको कई सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, जिसमें एक शान अवध लखनऊ की तरफ से आपको अवार्ड मिला है, एक APJ Abdul Kalam का अवार्ड मिला है। तो वो अवार्ड के लिए हमें बताएं कि मतलब किस के लिए आपको दिया गया।
ये तो अब वही लोग बताएंगे उन्होंने क्यों दिया। लेकिन Shan Awadh was probably the first award जो हमको एक पुस्तक मेले में, लखनऊ पुस्तक मेले में मिला था। ये मैं कहना चाहूँगा, मैंने पहले दिन से सोच रखा था कि ये सिर्फ ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं बनेगा, ये हमें किसी तरह लोगों की ज़िंदगी से जुड़ना होगा, क्योंकि अल्टीमेटली चलेंगे भी वही। ऐसा तो नहीं मैं स्टैंड अलोन कोई चीज़ बना रहा हूँ जो पब्लिक को चलना ही नहीं, पब्लिक को ही चलना है। तो वो एक बुक फेयर था, उन्होंने कहा सर हम चाहते हैं लखनऊ मेट्रो भी इसमें पार्टिसिपेट करें। और वो उस टाइम उन्होंने शान अवध अवार्ड की बात की थी मेरे साथ कि सर आपने बहुत अच्छा ये काम हो रहा है, तो हम, मुझे तब पता भी नहीं था, तो I went there. तो हम लोगों ने पहली बार अपना लखनऊ मेट्रो का बुक फेयर में स्टॉल लगाया था। तो और जो बहुत पॉपुलर हुआ था। तो वो हमारा फर्स्ट इनिशिएटिव था जो पब्लिक के बीच में आने का था, लोगों को पता चले कि अच्छा ये लखनऊ मेट्रो का, हालांकि हम बुक फेयर से हमारा कोई मतलब एज सच नहीं है, लेकिन फिर वो वहाँ से वो आज मैं याद करता हूँ तो मुझे लगता है कि शायद वही वो पहला एसोसिएशन था जो पीपल के साथ हुआ। और आज हम लोग वो अवार्ड मिला, फिर APJ कलाम का जो फर्स्ट अवार्ड था वो मुझे मिला था। वो भी बहुत, मैं वो फ़ोटोज़ मेरे लगे हुए हैं ऑफिस में, क्योंकि मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो भी APJ कलाम साहब के का नाम पे वो अवार्ड है। और फिर हम लोगों ने लखनऊ मेट्रो में फिर अपनी एग्जीबिशंस प्लान की। अब हम बुक एग्जीबिशंस भी करते हैं, पोइट्री रीडिंग भी करते हैं, कल्चर, ताकि वो धीरे धीरे वो शहर ने वो हमको दिया।
तो मैं ये कहूँगा ये हमने नहीं किया, ये शहर ने हमको दिया।
जी।
बस जिस जगह, जिस एनवायरनमेंट में आप रहते हैं वहाँ से भी तो कुछ इम्बाइब करते हैं।
जी।
अब ये अलग बात है कि हमने उसको भूला नहीं, हम उसको लगातार जोड़ते गए अपने साथ।
जी जी। सर, आपकी मेहनत की वजह से आज लखनऊ मेट्रो को एक रोल मॉडल माना जाता है कि जहां और जगह भी जो मेट्रोज़ बन रही हैं उसको एक रोल मॉडल के तौर पे लिया जाता है, तो उसको और आगे बढ़ाने के लिए आपका क्या मतलब, आप किस तरीके से और काम करना चाहेंगे?
देखिए, मैं लखनऊ मेट्रो को हम लोगों ने 4.5 साल से भी कम टाइम में किया था, तो उसकी वजह से कहलाता है कि ये फास्टेस्ट मेट्रो है। श्रीधरन साहब ने कहा था फास्टेस्ट मेट्रो है, तो उन्होंने कहा है तो सही है।
जी।
और उसका लखनऊ मेट्रो का एक जो सबसे बढ़िया जो मुझे लगा फीलिंग आई, जो पीपल में भी आई और सारे सरकार में भी आई, कि इस टाइप के प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं एक टाइम समय के अंदर।
जी। जी। जी।
और फिर लखनऊ मेट्रो से भी बड़े 2 प्रोजेक्ट अप्रूव किए गए, एक कानपुर और एक आगरा।
जी।
जो दोनों मेट्रो प्रोजेक्ट मिला के अगर मैं देखूँ तो लखनऊ मेट्रो का 3 गुना है।
जी।
और ये दोनों प्रोजेक्ट अप्रूव हुए, फिर हमको इनको भी करने के लिए हमारा नाम भी लखनऊ मेट्रो से बदल के uttar Pradesh metro rail corporation किया गया। तो एक छोटी सी कंपनी, नाम भी बदल गया, काम भी बढ़ा। फिर हम लोगों ने डिटरमिन्ड होकर कानपुर आगरा शुरू किया।
जी।
और I am very happy to share कि कानपुर को भी, एक तो मैं कानपुर में पढ़ा हूँ तो इससे उस शहर से लगाव है, मेरा मन है कि वो बने और IIT से स्टार्ट हो रहा है पहला स्टेशन।
जी। जी।
तो हम लोग शायद इस साल एंड ऑफ ईयर में कानपुर मेट्रो किसी न किसी फॉर्म में ज़रूर स्टार्ट हो जाएगी, 9 किलोमीटर।
जी।
और आगरा चल रहा है कंस्ट्रक्शन तेज़ी से। आगरा को बहुत सुंदर बनाने का मन है, क्योंकि आगरा अपने आप में इतना मतलब वर्ल्ड लेवल पे वो एक जो हम मतलब पूरे हिंदुस्तान को एक नाम दिया हुआ उसने, ताजमहल ने, इतने खूबसूरत मॉन्यूमेंट्स हैं वहाँ।
जी। जी। जी।
तो आगरा को भी मैं बहुत सुंदर से बनाने का प्लान किया हुआ है, तो चल रहा है वो काम। उसको एक थोड़ा सा और एक नए लेवल पे लेके जाएंगे ताकि आगरा की ब्यूटी में हम थोड़ा कुछ कंट्रीब्यूट ही करें, ऐसा ना हो कि हम कुछ गलत कर जाएं।
अच्छा केशव सर, आप देखिए, आप मेट्रो बना रहे हैं क्योंकि आप शुरू से ही रेलवे से जुड़े हुए हैं। मेट्रो में आपने दिल्ली मेट्रो में किया है, लखनऊ मेट्रो में आप अभी एट प्रेजेंट अभी काम कर रहे हैं, शुरू से जुड़ा। लेकिन आप बनाने का तो ठीक है, बट अगर हम कंपेयर करते हैं दिल्ली मेट्रो एंड लखनऊ मेट्रो पे, उसकी पॉपुलैरिटी की बात में करते हैं, जितना वो वहाँ दिल्ली मेट्रो में जो जितना वहाँ पे इतना पॉपुलर है, उससे अगर कंपेयर करते हैं तो लखनऊ मेट्रो में अभी भी लोग उतना ज़्यादा इतना यूज टू नहीं हुए हैं मेट्रो को लेके। उसके लिए आप क्या मतलब आगे क्या प्लानिंग कर रहे हैं, उसके लिए आपका क्या डिसीज़न है कि क्योंकि हम लखनऊ में भी उसको रन आउट अच्छे से, जैसे दिल्ली में रन आउट होता है वैसे हम रन कर पाएँ, एंड कानपुर एंड आगरा लखनऊ से भी छोटा है, तो वहाँ पे भी मतलब उस पर काम कैसे करेंगे आप?
देखिए, मैं दो चीज़ें बोलूँगा। जो ये बिल्कुल सही है कि दिल्ली मेट्रो एक बहुत सारी राइडरशिप, कैरी करता है और हम लोग अभी छोटे शहरों में हैं, छोटी राइडरशिप लखनऊ मेट्रो छोटा है अभी।
जी। या
और एक तो मैं ये कहूँगा, एक अकेला कॉरिडोर कभी भी शहर की प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करता। तो आपको सेकंड कॉरिडोर जैसा हमारा प्लान हो रहा है वो भी आएगा तो राइडरशिप और बढ़ेगी। और दूसरी चीज़ ये है कि दिल्ली मेट्रो को भी इस राइडरशिप पहुंचने में 20 साल लगे हैं। हम अभी 2 साल हमको शुरू हुए हुए हैं मार्च 2019 से, और हम लोग उसके बाद भी हम लोग 78,000 पैसेंजर ले जाते थे पर डे, जो फिर बीच में कोविड की वजह से कम हुआ, फिर दोबारा कोविड हुआ तो फिर हम लोग 46,000 पे आ गए, फिर कोविड की सिचुएशन, ये अनयूजुअल सिचुएशन है, खैर इसका कोई ऐसा मायने नहीं रखना चाहिए, बढ़ेगी। और अब हम लोग फिर दोबारा बढ़े 9 तारीख से, तो फिर हम अब 13,000 को क्रॉस कर चुके हैं फ्राइडे, लास्ट फ्राइडे 13,000 को भी क्रॉस कर गए, जो 5,000 से शुरू किया था। तो लखनऊ मेट्रो को लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ को अडॉप्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है। मतलब दिल्ली मेट्रो का भी पार्ट था, जब हम लोगों ने दिल्ली मेट्रो शाहदरा 30,000 ही शुरू किया था तो हम 6,000 पैसेंजर ले जाते थे, और फिर धीरे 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 आज वो नेटवर्क 300 किलोमीटर हो गया और 20 साल में अब लगता है ऐसे दिल्ली मेट्रो नहीं होगी तो क्या होगा, है ना? तो ये भी एक अर्बन ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स हैं, इसके लोगों को बेनिफिट्स रियलाइज़ होना शुरू होते हैं, फिर धीरे धीरे इस पर स्विच ओवर होना शुरू करते हैं। प्लस जो बच्चे हैं, जो यंगर लोग हैं, उनको पहले दिन से इसकी आदत पड़नी शुरू होती है। जो हमारे एज ग्रुप के लोग हैं, थोड़े बड़े हैं, उनका एक अपना सोचने का तरीका होता है। हालांकि मेरे उसमें बहुत सारी पॉपुलेशन ओल्ड पीपल भी आते हैं, लेकिन उनको चेंज करना शायद उतना आसान नहीं होता है। लेकिन जो यंग लोग हैं वो उसके हिसाब से ग्रो कर रहे हैं। प्लस सिटी का डेवलपमेंट उस तरह से होने लगता है। अब आप अगर लखनऊ मेट्रो कॉरिडोर को देखें तो फैज़ाबाद रोड ऐसी तो नहीं थी जब 3 साल पहले थी जैसे अब डेवलप्ड है। कानपुर रोड भी अमोसी की तरफ वैसी तो नहीं थी जैसी अब डेवलप्ड है। कितने सारे होटल्स हैं, ऑफिसेज हैं, बने जा रहे हैं। तो इस तरह से लोगों का मूवमेंट शुरू हुआ है। धीरे धीरे जैसे जैसे सिटी ग्रो करेगा वैसे वैसे इस राइडरशिप इस पे आती जाएगी। राइडरशिप की वजह से सिटी ग्रो कर रहा है, सिटी की वजह से राइडरशिप आती जाएगी। तो ये आपको भी थोड़ा सा टाइम देना होगा और लखनऊ भी बढ़ेगा। I am very sure ये भी राइडरशिप एक दिन ये भी लाइफ लाइन ही है शहर की बनेगी, लोग इसी पे चलेंगे लॉन्ग डिस्टेंस पे और बाकी सब साइड में होता चला जाएगा traffic. Kanpur and Agra, Kanpur is in terms of population it is bigger than Lucknow. और कानपुर में भी इतना मूवमेंट है आज की डेट में, लोग टेम्पो से चलते हैं, कैसे भी चल रहे हैं सड़कों पे वो है। और मैं जितनी बार जाता हूँ मुझे मालूम है लगातार पीपल are waiting कि ये कब शुरू होगा। तो एक दिन कानपुर शुरू होगी, उसकी भी राइडरशिप आएगी, तो आएगा। हर शहर में वर्ल्ड ओवर यही है, जब राइडरशिप मेट्रो शुरू होती हैं तो स्लो राइडरशिप से शुरू होती हैं, फिर लोगों का टेस्ट बदलता है, फिर लोग उसको अडॉप्ट करते जाते हैं, फिर वैसा ही सिटी डेवलप होता जाता है और राइडरशिप बढ़ती जाती है।
अभी हम लोग बात कर रहे थे, आपने जैसे अभी आप सभी जान रहे हैं कि 2020 से कोविड का जो दौर चला है, उसके चलते बहुत सारी चीज़ें डिस्टर्ब हो गई हैं। उस टाइम पीरियड में आपने लखनऊ मेट्रो को किस तरीके से मैनेज किया कि मतलब लोगों की सेफ्टी भी रहे, किस तरीके से आपने सारे स्टेशंस कवर अप किए हैं और मतलब उस पर क्या आपका कंट्रोलिंग रहा सर?
देखिए, जो हम लोगों ने लखनऊ मेट्रो के केस में, because Covid was an abnormal situation, कोई भी इसको नहीं जानता था, लेकिन हम लोगों ने फिर 100% हमारा एक पूरा बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान बनाया जिसमें एक एक एक्टिविटी लिस्ट किया है।
जी।
ये हमने लोगों के साथ शेयर भी किया था, सबके साथ, पर्टिकुलरली अपने कस्टमर्स के साथ।
जी।
मैं उनके साथ बहुत शेयर करता हूँ, उनको पता लगे कि इसमें क्या क्या कर रहे हैं।
जी।
तो हम लोगों ने पूरे स्टेशंस हमारे सैनिटाइज होते हैं रात में, ट्रेन्स हम लोगों ने फिर अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजेशन शुरू किया ट्रेन्स का।
जी।
फिर भी मुंशी पुलिया पे हर ट्रेन ट्रिप के बाद जो नॉर्मल टच पॉइंट हैं, जैसे हैंडल्स हैं या बार्स हैं या जगहें हैं, उनको हम टच क्लीन करते रहते हैं।
जी।
पूरे स्टेशंस पे हमारा स्टाफ है जो लोगों का टेम्परेचर रिकॉर्ड करता है।
जी।
हमने लोगों से ये कहा था कि हम मास्क के बगैर परमिट नहीं करेंगे, गवर्नमेंट की भी इंस्ट्रक्शन थी।
जी।
तो उसके लिए हम लोगों ने अपने पास अपने मास्क रखे हुए थे, तो अगर किसी पास मास्क नहीं तो हम उसको मास्क दे के जाने देते थे, बट बिना मास्क नहीं जाने दिया।
जी।
और ट्रेन के अंदर सारे साइनेजेस हैं, ट्रेन के अंदर सीट्स पे ऑल्टरनेट बैठने का इंतजाम किया,
जी।
सोनली फॉर the purpose कि लोग इसमें सेफ रहें।
जी।
तो आप हमारे टॉयलेट्स एकदम क्लीन, सारा काउंटर्स एकदम लगातार उसको क्लीन करते हैं, सैनिटाइज करते हैं।
जी।
और टोकन्स जो लोग खरीदते हैं, हम टोकन्स भी हमने एक अल्ट्रा वॉलेट इक्विपमेंट बनाया हुआ है जिसके थ्रू हम टोकन्स को सैनिटाइज करते हैं।
जी।
तो वो टोकन जब रोज़ सुबह आदमी आता है परचेज करने, हर टोकन उसको सैनिटाइज्ड मिलता है।
अच्छा।
तो ये लोगों का कॉन्फिडेंस धीरे धीरे मेट्रो में बनता जा रहा है कि हम एक सेफ सुरक्षित यात्रा दे रहे हैं।
जी।
और टॉयलेट्स हैं, स्टाफ है, बहुत केयरिंग है, लोगों का सामान लौटाना, ये सब चीज़ें हम लोगों ने शुरू की, जो जिसकी वजह से लोग धीरे धीरे अडॉप्ट करते जाते हैं बहुत तेज़ी से।
जी। जी।
तो मैं अभी देखिए, आज हम लोग को 7-8 ही दिन तो हुए हैं स्टार्ट, सैटरडे संडे तो बंद हो जाती है।
जी।
हम 5,000 से 13,000 तो क्रॉस कर चुके हैं। अब आज 9 बजे तक चलेगी तो आप देखेंगे फिर हम बहुत तेज़ी से बढ़ते चले जाएंगे।
जी। जी।
और लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, लोग लाइक करते हैं, लोग अप्रिशिएट करते हैं, तो ये हमारे लिए सबसे बढ़िया चीज़ तो यही है।
जी। अच्छा, अभी कुछ टाइम पीरियड जो हमारा लॉकडाउन टाइम रहा जिसमें सभी ऑफिसेज़ क्लोज़ रहे, तो जब कोई पर्सन इतना ज़्यादा एक्टिव होता है, बहुत ज़्यादा वर्कहोलिक होता है और काम करने का एक पैशन और ये सारी चीज़ें होती हैं, उस टाइम पे अगर किसी को बंद कर दिया जाए तो बड़ा अजीब लगता है। तो उस दौरान आपका कैसे मैनेज किया आपने? कुछ जैसे हमने जाना है, शायद आपने कुछ हिंदी साहित्य पे समथिंग कुछ चीज़ें की हैं, तो वो क्या थी सर?
एक तो हम लोगों ने काम बिल्कुल बंद नहीं किया, हम लोग लगातार कानपुर आगरा में भी लगातार काम कर रहे हैं और बहुत तेज़ी से किए जा रहे हैं, प्रिकॉशन सब ले रहे हैं लेकिन काम कर रहे हैं।
<laughs> जी। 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 जी।
और ट्रेन ऑपरेशन जब बंद होता था तब भी हम लोग लगातार इसको मेंटेन करते थे, पूरे स्टेशंस मैन थे।
जी।
मैं हरदम प्रिपेयर था कि जब गवर्नमेंट कहेगी मैं तुरंत स्टार्ट करूँगा।
जी।
ट्रेन को दिन में भी रन करना। दूसरी चीज़, हमें अपना पूरा सिस्टम फुली ऑटोमेटेड है, इसको रन करते ही रहना होगा। तो सुबह शाम ट्रेन जाती थी, ये सब भी करते थे। और 4 मई के बाद से जब गवर्नमेंट ने कहा था ऑफिसेज में लोग आ सकते हैं, तो 4 मई के बाद से तो मैं रेगुलर आ ही रहा हूँ और मेरे लोग भी आते हैं।
जी।
और कुछ लोगों को मैंने ये कह रखा था जिनकी तबीयत ख़राब है, जो नहीं आना चाहते वो ना आए, वो घर से काम करें, लेकिन मैं रेगुलरली आता रहा, इसलिए कि मतलब आपने बिल्कुल सही कहा, हम घर कैसे बैठ सकते हैं और आप गवर्नमेंट को देख रहे हैं वो काम कर रही है तो हम कैसे बैठ सकते हैं।
जी। जी।
मतलब जो एक चीज़ ये भी लगती है कि जब सब लोग काम करें, डॉक्टर्स काम करें, पुलिस काम करें, सरकार काम करें, तो हम कैसे बैठ जाएं, तो हमें भी काम करना चाहिए।
जी। जी। जी।
तो इसलिए हम लोग लगातार काम करते रहे। अभी भी स्ट्रेंथ थोड़ी कम आती है स्टाफ की पर्टिकुलरली, क्योंकि स्टाफ को मैंने मना किया हुआ था, ऑफिसर्स आते थे।
जी।
और जो ये जो हिंदी वाला आपने मुझे बताया, ये तो मैं कोविड के पहले भी कर रहा था।
अच्छा जी।
तो मुझे ऐसी थोड़ा सा फिर मुझे लगा वही लोकेशन एक बार फिर शुरू किया जाए, तो फिर मैंने वही किताबें निकालनी, कुछ ढूंढना शुरू किया, पढ़ना शुरू किया।
लोग जी। जी।
तो धीरे धीरे कुछ लखनऊ, जैसा मैंने कहा, बहुत बढ़िया शहर है जहाँ लोग इन चीज़ों पे टेस्ट रखते हैं, उन लोगों के कुछ टच में आ गया, तो फिर उन्होंने कुछ बोला तो फिर और बोलना शुरू कर दिया, ऐसे धीरे धीरे बढ़ता चला गया।
जी। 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 जी।
अब मुझे अच्छा लगता है कि मैं उन लोगों के बीच में हूँ, वो लोग मुझसे शेयर करते हैं। हालांकि मैं तो नहीं ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर पाता हूँ, वो तो लोग राइटर्स हैं, कवि हैं, तो वो अपनी बात ज़्यादा अच्छे से शेयर कर पाते हैं, लेकिन मैं जो शेयर करता हूँ किसी और का लिखा हुआ शेयर करता हूँ।
जी, ग्रेट, अच्छा है सर। बाकी ऐसा है कि कुछ ऐसा एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ भी करते रहना चाहिए तो जिससे एक माइंड थोड़ा सा फ्रेश हो जाता है उसके आपका, अगर आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट हो तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं। बाकी रेस्ट ऑफ सर, अगर अब आगे इन फ्यूचर आपका क्या प्लान आउट है, क्योंकि अभी तो शायद आपका जो कानपुर है ना आगरा को है उसके रिगार्डिंग मतलब और क्या प्रिपरेशन, मतलब जिस तरीके से आपने यहाँ लखनऊ में ही काम किया था, जिस तरीके से आपने लखनऊ मेट्रो को डेवलप किया है, उसी तरीके से आप वहाँ पे कर रहे हैं, और उसमें क्या चीज़ जो यहाँ रह गई है वो वहाँ पे करने का प्लान है, तो वहाँ पे क्या चीज़ आप और ऐड करना चाहेंगे?
जो हम लोगों ने कानपुर प्लान किया है वो लखनऊ से भी और टेक्नोलॉजिकली भी थोड़ा सा एडवांस्ड है।
जी।
जैसे आपने देखा होगा हमारा पूरा ओवरहेड ट्रैक्शन है, मतलब ओवरहेड तार चलते हैं ना बिजली के, जैसे रेलवे की लाइन होती है, ऐसे हमारे वायडक्ट पे लाइन चलती है।
जी। जी।
कानपुर में ये नहीं है।
जी।
तो कानपुर में एक थर्ड रेल है, आपको ये भी नहीं दिखाई देगा।
क्या है सर?
जो जिससे हम, आपने देखा है ट्रेन ऊपर से वायर के ऊपर से फिर वो पावर उससे लेती है जिससे गाड़ी चलती है, तो इलेक्ट्रिक के वायर ऊपर चलते हैं।
हाँ, हाँ, या जी। जी।
कानपुर में ये नहीं है, कानपुर में एक थर्ड रेल है, तो आपको नीचे ही है ग्राउंड, मतलब वायडक्ट पे ही है, जहाँ ट्रैक है उसके बराबर में एक थर्ड रेल है।
जी। जी।
तो वो टेक्नोलॉजी हम लोग कानपुर आगरा लेके आए।
जी।
ऐसा नहीं वो ज़्यादा एडवांस्ड है, इसलिए कि वो एस्थेटिक्स भी थे, क्योंकि शहर के अंदर aesthetics is a very important, मतलब जो भी चीज़ बने वो सुंदर तो लगे।
जी।
तो मेरा ये मन था कि मैं इस बार उसको हटा दूँ, तो मेरा एस्थेटिकली वो प्लीजिंग सुंदर लगे, तो आपको तार भी नहीं दिखाई देंगे।
जी। जी।
तो ये कानपुर का एक एडवांसमेंट है, जिससे मेरी ट्रेन टेक्नोलॉजी थोड़ी कॉम्प्लिकेट होती है, लेकिन वो मैं लेके आया।
जी।
तो कानपुर में जो गाड़ियाँ चलेंगी तो और आपको ज़्यादा एकदम से ट्रेन ही दिखाई देगी बस, और कुछ नहीं दिखाई देगा।
जी, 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 जी।
और आगरा, जैसे मैंने आपको बताया, आगरा मेरा पूरा ये प्लान है कि आगरा बहुत सुंदर बननी चाहिए, एकदम अनऑब्ट्रूसिव एक वर्ड होता है जो अपनी टीम को गाइड करने के लिए बोलता हूँ, मुझे ऐसा चाहिए जो मेट्रो दिखे ना बट चले, मतलब आपको दिखे लेकिन दिखे ना, है ना,
जी। जी।
you understand, मतलब आप समझ गए ना, जैसे मैं आपको दिखूं लेकिन दिखूं ना, लेकिन अगर मैं रेड शर्ट पहन के खड़ा हो जाऊं तो मैं आपको नहीं दिखूंगा, रेड शर्ट दिखाई देने लगेगी, है ना।
हाँ। जी।
तो मैं उसको वो चीज़ उस तरह से बनाना चाहता हूँ।
Mister India type.
अब मिस्टर इंडिया तो नहीं है, वो तो गायब हो जाते थे, लेकिन इस तरह से, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो आगरा की उसको जो स्काई लाइन है उसको चेंज करे, लोगों को मेट्रो एकदम एडवांस दिखाई दे लेकिन एकदम अनऑब्ट्रूसिव हो, आपको मतलब आपकी जो पूरा आप जो देखना चाह रहे हैं वो एज it is दिखाई दे।
जी। जी। जी।
तो आगरा को हम लोग उस तरह से इसलिए बहुत सुंदर बनाने की कोशिश करें, वो मटेरियल्स लगाने की कोशिश करें जिससे वो ऑब्ट्रूसिव ना बने, तो वेरी स्लीक स्ट्रक्चर, तो आगरा को कुछ ऐसा बनाने की कोशिश करें।
जी। जी। जी।
तो ये मेरी सोच है। और बाकी जो स्टाफ है वेल ट्रेंड है, स्टाफ को यही सारी चीज़ें हम आगे लेके जाएंगे। कानपुर आगरा में हमारा पूरा अपना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है।
जी।
अभी मैं लेक्चर फिर मंडे को लूँगा, तो मैं अपने सारे स्टाफ को ट्रेन करता हूँ जा जा के कि हमें कैसे लोगों को हैंडल करना है, कैसे लोगों को बात करनी है, हमें अच्छा आदमी कैसे बनना है, क्योंकि अगर हम अच्छे आदमी नहीं बनेंगे तो हम किसी को क्या दे पाएंगे।
जी। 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 जी।
तो इस तरह से वो सारा ट्रेनिंग तो वो अभी से शुरू कर दिया है, ताकि जब कानपुर शुरू हो तो फिर एक बिल्कुल नया कल्चर से कानपुर आ जाए।
जी। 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 अच्छा सर, अभी आपकी शुरू से जर्नी पूरा ट्रेन से ही है कि ट्रेन से ही पहले Indian railway and DMRC and Lucknow MRC, then अब ये है कि क्या पूरा टाइम आपका कुछ और भी करने का प्लान आउट है इन फ्यूचर, या आप पूरी लाइफ अपनी इसमें डेडिकेटेड है आपकी ट्रेन में ही?
नहीं, अब जो मेरा सोच है, अब मैं जैसे मेरा टेन्योर अब ख़त्म होगा, अब जो भी करूँगा वो रेलवे नहीं होगी।
जी। जी।
<laughs> ये सोचा है,
तो इन फ्यूचर मतलब आपका क्या प्लान है कि क्या क्या करने वाले हैं आप?
बिल्कुल डिफरेंट, कुछ भी जो एकदम रेलवे नहीं हो। उसके दो रीज़न है जो मैंने आपको बताया। जब दिल्ली मेट्रो छोड़ के मैं ऑस्ट्रेलिया गया, again I wanted to learn something new.
Ji.
फिर ऑस्ट्रेलिया से लखनऊ आया क्योंकि ये डिफरेंट प्रोजेक्ट था, प्लस मेरा शहर था, मेरा प्रदेश है uttar pradesh का, तो आपका हरदम मन करता है कुछ कर लें, अगर कुछ कर सकते हैं तो।
जी। जी।
लेकिन अब मुझे लगता है कि अब ये मोनोटोनस हो गया है, मतलब आपने मेरे 38 ईयर्स हो जाएंगे मुझे इस रेलवे इंडस्ट्री में काम करते हुए, तो 38 साल बाद आपका मन करता है कि अब इसे छोड़ो, कुछ नया करें, एक बार फिर हम यंग हो, मतलब यंग बॉडी से तो नहीं हो सकते लेकिन मन से तो हो ही सकते हैं।
जी। जी। कुछ मन से तो हो सकता है।
तो यंग होने का मतलब ऐसे ही है कि यंग माइंड होता है, वो हर चीज़ को लर्न करने की कोशिश करता है, क्योंकि सब नया है, उसको कुछ नहीं आता अभी, वही इंटरेस्ट करता है, इसलिए वो आदमी यंग रहता है।
जी। जी। जी।
तो मेरा मन है कि अब मैं कुछ बिल्कुल ऐसा करूँगा जो बिल्कुल नया होगा, जिसमें रेल का कहीं नाम नहीं होगा, और एक बार मैं फिर यंग होऊंगा, एक बार फिर दोबारा सीखने की कोशिश करूँगा।
जी। जी। तो आपने इसके लिए कुछ सोचा नहीं या आप बता नहीं रहे?
नहीं अभी नहीं, अभी सोच रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं दिमाग में, जिस दिन हो जाएगा आपको बुलाऊंगा, अभी नहीं, टाइम लगेगा थोड़ा सा।
<laughs> जी बिल्कुल। जी। तो सर, हम आखिर में चाहेंगे कि आप हमारे PrimeTv के व्यूअर्स को अपना एक मैसेज दें कि अभी एक तो कोविड भी चल रहा है, then metro इन है, तो उसके लिए हम चाहेंगे कि PrimeTv के व्यूअर्स को आप अपना एक मैसेज दें।
Thank you very much पहली बात इस इंटरेक्शन के लिए। मैं ये सबको बोलना चाहूँगा कि मेट्रो, लखनऊ मेट्रो पर्टिकुलरली जो आज की डेट में ऑपरेशनल है, कानपुर आगरा भी बन रही हैं, और इसका आप बहुतायत में यूज़ करें। ये बहुत अच्छी गिफ्ट है to the city by the government, बहुत सेफ़ है, आज की डेट में ये चीपर भी है, जिसमें आप ट्रैवल कर सकते हैं, लेडीज़ हैं, बच्चे हैं, बड़े लोग हैं, जो सब लोग इसमें ट्रैवल करें, हम ज़्यादा सेफ़ महसूस करते हैं, हम सोसाइटी में एक दूसरे से जुड़ते हैं। हम अपनी मोटरसाइकिल या अपनी कार पे जाते हैं तो हम सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, और अपने बारे में सोचना शायद उतना सही नहीं जितना हम सबके बारे में सोचें। जैसा आज की डेट में ये और भी क्लियर हो गया, क्योंकि कोविड के बाद हमने देखा है कि हम सब अलग नहीं हैं, एक अफेक्टेड है तो सब अफेक्टेड हैं। तो जब ये रियलाइजेशन अब हमको ज़्यादा हो रहा है, तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे जाएं। ये एनर्जी एफिशिएंट है, ये ग्रीन है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, कृपया इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। और पर्टिकुलरली टू यंगस्टर्स कि मेरा बहुत फेथ है कि वो बहुत कुछ कर सकते हैं, इसलिए मैं दोबारा यंग होने की कोशिश करता हूँ, सोचता हूँ। आप प्लीज़ अपनी इंक्विजिटिवनेस रखें, जानकारी प्राप्त करने की अपनी इच्छाओं को रखिए, वही आपको आगे ले जाएगी। और उसमें एकदम डिटरमिन्ड फोकस्ड मूव कर जाइए, बुराइयों की तरफ देखिए ही नहीं। धन्यवाद।
आज के PrimeTv के शो Shakhsiyat में हमने बात की लखनऊ मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर कुमार केशव जी से, जिन्होंने आज हमें अपने सफ़र के बारे में बहुत ही दिलचस्प बातें हमें बताई हैं। अगली बार हम फिर हाजिर होंगे एक नई Shakhsiyat के साथ में। तब तक आप देखते रहिए PrimeTv.